AZAD HIGH SCHOOL की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे फिफ्थ क्लास की साइंस का ninth chapter force and energy. आज हम force एंड energy के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम लेट क्वेश्चंस करते हैं। When you have to open a drawer you dash it. जब हम किसी ड्रॉअर को खोलते हैं तो हम उसे क्या करते हैं? पुल करते हैं या फिर push करते हैं। पुल होता है खींचना, push होता है धक्का देना। तो क्या करते हैं हम किसी ड्रॉअर को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आएगा pull. When Mister Gupta's car does not start he ask his servant to pull it और push it. जब मिस्टर गुप्ता की कार स्टार्ट नहीं हो रही थी तो उन्होंने अपने सर्वेंट को उसे खींचने के लिए बोला या फिर धक्का देने के लिए बोला। तो यहाँ पे आएगा push it. A lot of dash is used for pulling और पुशिंग थिंग्स। बहुत सारी डैश लगती है किसी भी चीज़ को खींचने या धक्का देने के लिए। तो मनी लगती है या फिर force, ताकत या पैसा। यहाँ पे आएगा force. आगे हम force और energy और वर्क के बारे में पढ़ेंगे। In our routine life we see and perform many actions that involve a push or a pull. A push or a pull which change or try to change the state of motion of a body when acting on it is called force. हम अपनी रोज़ की ज़िंदगी में बहुत से ऐसे काम करते हैं जहां हमें कई चीज़ों को खींचना या फिर धक्का देना पड़ता है और उस push और पुलिंग में जो हमारी ताकत लगती है उसे हम force बोलते हैं। We can not see force, force and its effect. Force और इसके इफेक्ट क्या है? We can not see force but we can notice it effect. हम force को देख नहीं सकते लेकिन हम नोटिस कर सकते हैं उसके इफेक्ट को। The change caused in an object due to force exerted on it is known as the effect of force. जब किसी भी चीज़ की मूवमेंट को होती है या फिर किसी किसी भी चीज़ की डायरेक्शन चेंज हो जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? ये किसकी वजह से हुआ? Force और effect of force की वजह से, ताकत की वजह से इस ऑब्जेक्ट में जो भी चेंजेस हुई उसे हम कहते हैं effect of force. A force can do the following. Force के साथ हम नीचे जो स्टेप दिए गए हैं वो सब कर सकते हैं। A force is a push और a pull which make an object start moving. Force क्या करता है? किसी भी चीज़ को push या pull करते हैं ताकि कोई भी चीज़ जो मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है ऑब्जेक्ट में वो किसकी वजह से होती है? Force की वजह से। A force can stop a moving object. किसी चलते हुए ऑब्जेक्ट को force की वजह से हम रोक सकते हैं।
A force can make a moving object go fast, go or faster or slower. Force की वजह से, अपनी ताकत की वजह से हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट को, किसी जिस ऑब्जेक्ट में मूवमेंट चल हो रही हो उसको हम अपनी ताकत लगा के उसे और तेज या फिर धीमा कर सकते हैं। A force can change the direction of a moving object. अपनी force की वजह से हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन को, दशा को बदल सकते हैं, उसकी दिशा को हम बदल सकते हैं। A force can change the shape of an object or even break it. हम अपनी force की वजह से किसी भी चीज़ के शेप को बदल सकते हैं या फिर उसे तोड़ सकते हैं। जैसे आगे पिक्चर्स में भी दिखाया गया है, force pushing on object. जैसे पिक्चर में एक लड़का एक बॉक्स को धक्का दे रहा है, क्या कर रहा है, push कर रहा है। Force stopping a moving object. आगे एक लड़का अपनी एक बॉल को, ऊपर से आती हुई बॉल को रोक रहा है force की वजह से। Force changing the direction. जैसे आगे एक लड़का अपनी गाड़ी चला रहा है अपनी मर्जी की डायरेक्शन से, तो क्या कर रहा है वो, force, इसमें क्या हो रहा है, force की वजह से डायरेक्शंस चेंज हो रही हैं। There are different type of force. आगे हम फोर्सेस की टाइप्स पढ़ेंगे। पहली है gravitational force. On any TV program you must have seen astronaut floating in space. They are able to float because there is no gravitational force pulling them down. We are able to stay on the ground because of gravitational force. जैसे कि आपने टीवी वगैरह में देखा होगा कि आसमान में बहुत सारे सैटेलाइट घूम रहे होते हैं। वो क्यों घूमते हैं? क्योंकि उनमें ग्रेविटी नहीं होती है, जो कि gravitational force की वजह से वो नीचे नहीं आ सकते हैं, क्योंकि उनमें ग्रेविटी बिल्कुल भी नहीं होती है। हम धरती पर इसलिए खड़े रहते हैं क्योंकि धरती में gravitational force है और वो हमें attract करती है, अपनी ओर आकर्षित करती है। Magnetic force. Magnetic force होता है, magnetic force is the force exerted by a magnet on metal such as iron and nickel and on other magnets. Magnetic force magnets में होती है जो अपनी तरफ जो लोहे और जो निकल के ऑब्जेक्ट होते हैं, चीज़ें होती हैं, उनको मेटल्स को अपनी तरफ आकर्षित करता है, अपनी तरफ खींचता है। आगे है electrostatic force. The force exerted by a charged object on the other object is called electrostatic force. जब किसी एक ऑब्जेक्ट को हम चार्ज करते हैं तो उसे दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर रखते हैं तो वो अपनी तरफ उसको attract करता है, आकर्षित करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, electrostatic force.
जैसे कि for example run run a comb through your dry hair for a minute, then bring this comb close to small bits of paper. The bits of paper attract toward the comb. This is because when the comb is run through the hair it gets charged, so it exert force on bits of paper. जैसे कि आप क्या करो, अपने सूखे बालों पर एक कंघा अपने सर में अच्छी तरह से घुमाओ अपने बालों में, जब तक कि एक पूरे एक मिनट तक। उसके बाद आप छोटे-छोटे जो पेपर के बिट्स होते हैं टुकड़े लेना और उसको उसके ऊपर रखना, तो वो सारे टुकड़े उसके ऊपर चिपक जाएंगे। जैसे magnet के ऊपर iron के जो कील वगैरह चिपकते हैं, वैसे ही वो कागज़ के टुकड़े उस कंघे के साथ चिपक जाएंगे, क्योंकि वो चार्ज हो जाएगा हमारे बालों से, और इसे हम कहते हैं electrostatic force. आगे हम पढ़ेंगे frictional force. The force that oppose the motion and therefore try to stop aur slow down a moving body is called frictional force. ये force कौन सी होती है? अपोजिट। अपोजिट वाली मतलब कि जो किसी भी चीज़ को धीमा कर देती है या फिर रोक देती है, फ्रिक्शन, उसे हम बोलते हैं friction, frictional force. For example, a rolling ball stop on its after some time due to friction exerted by the surface. Rough surface exert greater frictional force than smooth surface. जैसे भी कोई भी चलती हुई बॉल होती है वो अपने आप कुछ टाइम के बाद रुक जाती है ग्राउंड के ऊपर, किसकी वजह से? फ्रिक्शन की वजह से, क्योंकि और जो फ्रिक्शन होती है वो थोड़ी धीरे धीरे होती जाती है और धीरे बाद में जाके रुक जाती है। ये सब होता है फ्रिक्शन की वजह से, जो किसी भी चीज़ की मूवमेंट को स्टॉप कर देता है। और जो रफ सरफेस होता है उसकी फ्रिक्शन ज़्यादा सर ज़्यादा होती है स्मूथ सरफेस के बराबर मुकाबले। जो रफ सरफेस होता है उस पर मूवमेंट कम होती है, लेकिन जो स्मूथ सरफेस होता है वहाँ पे फ्रिक्शन कम होती है, इसलिए मूवमेंट ज़्यादा होती है। और जो रफ सरफेस होता है वहाँ की फ्रिक्शन ज़्यादा होती है और वहाँ पे मूवमेंट कम होती है। आगे हम फ्रिक्शन के एडवांटेज पढ़ेंगे, इसके फ़ायदे क्या होते हैं। Some advantage of friction have been given here. Friction enable us to walk. It is difficult to walk on a smooth polished floor as it offer less friction. Thus there are more chances of slipping on such a surface. जो फ्रिक्शन की वजह से ही हम चलते हैं।
अगर हम किसी स्मूथ या फिर पॉलिश वाले फ्लोर पे चलेंगे तो वहाँ की फ्रिक्शन बहुत कम होगी, तो हम गिर सकते हैं, वहाँ पे गिरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं क्योंकि उस सरफेस पे हम चल बिल्कुल नहीं सकते हैं। आगे है friction make us capable to write on paper और ऑन ब्लैक बोर्ड। फ्रिक्शन की वजह से ही हम अपने ब्लैक बोर्ड या फिर पेपर की वजह से पेपर पे लिख सकते हैं। अगर पेपर ज़्यादा स्मूथ होगा तो हम उस पर नहीं लिख सकते हैं। Screw are tighten due to friction between the nut and the screw. जो स्क्रू वाले नट्स होते हैं उसमें भी फ्रिक्शन बहुत ज़रूरी होती है, उसी फ्रिक्शन की वजह से ही वो फिक्स होते हैं। Tyre of vehicles have special groove to increase friction between the tyre and the road so that they may grip the road easily. जैसे कि हमारी गाड़ियों के जो टायर होते हैं उसमें भी एक अलग से ग्रूव से बने होते हैं जो फ्रिक्शन को बढ़ा देते हैं ताकि जो हमारी गा-, गाड़ी के टायर की जो ग्रिप है वो रोड के साथ अच्छे से ग्रिप हो जाए और हम वो हमारी गाड़ी फिसले ना। आगे है डिसएडवांटेज, फ्रिक्शन के क्या नुकसान होते हैं। The major disadvantage of friction have given below, वो हमें नीचे बताया गया है। Friction between machines part cause their wear and tear. Machines part are often lubricated with oil and grease to reduce friction. जो मशीन के, जो हमारी मशीन्स होती हैं उनके जो पार्ट्स होते हैं वो फ्रिक्शन की वजह से, फ्रिक्शन ज़्यादा होने की वजह से टूट सकते हैं। तो हम क्या करते हैं उनकी फ्रिक्शन कम करने के लिए उन मशीन्स के पार्ट में ऑयल या फिर ग्रीस लगाते हैं ताकि मशीन के पार्ट्स की जो फ्रिक्शन है वो कम हो जाए। Friction produce heat which damage machine part such as brake. जो फ्रिक्शन होती है उसकी वजह से कई बार मशीन के जो पार्ट होते हैं उसमें हीट पैदा हो जाती है और जिससे हमारे जो मशीन के पार्ट्स होते हैं वो टूट भी सकते हैं। Soles of our shoes and tyre of vehicle get worn out due to friction. जो हमारे पैर, जो शूज़ होते हैं उनके सोल्स होते हैं या फिर जो टायर होते हैं हमारी गाड़ियों के, ज़्यादा फ्रिक्शन की वजह से वो फट जाते हैं। It is difficult to slide heavy boxes across floor due to friction. और किसी हैवी बॉक्सेस को हम फर्श, जिस सरफेस पे फ्रिक्शन ज़्यादा हो वहाँ पे हम उसे घसीट नहीं सकते हैं। आगे है fill up in the blanks. हमें यहाँ पे जो फिल अप दी ब्लैंक्स दी गई हैं उनको भरना है। The state of motion can be changed by applying force. हम किसी भी मोशन को चेंज कर सकते हैं force लगा के। Dash force exerted by magnet on metal such as iron and nickel, जहाँ पे आएगा magnetic force. Rough surface exert greater friction force than smooth surface. Rough surface में ज़्यादा फ्रिक्शन होती है स्मूथ सरफेस के मुकाबले। It is difficult to slide heavy object across floor due to friction. आगे हम एक्टिविटी करेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमें चार स्ट्रिप दी गई हैं। पहली है ग्लास, दूसरी है कॉटन, तीसरी है सैंड पेपर और चौथी है सैंड, रेत वाली। जहाँ पे हमें चार स्ट्रिप दी गई है जिसमें हमें बॉल को फेंकना है कि हम कौन किसकी फ्रिक्शन ज़्यादा है, हमें इसमें टेस्ट करना है। जैसे कि जो ग्लास वाली है उसके ऊपर हम जब कोई बॉल फेंकेंगे तो क्या होगा, उसकी फ्रिक्शन ज़्यादा है, ग्लास की फ्रिक्शन बहुत कम होती है ग्लास की, उसका जो सरफेस होता है ग्लास का वो स्मूथ होता है, तो वहाँ पे बॉल जल्दी जाएगी, बहुत आगे तक जाएगी। कॉटन वाले की फ्रिक्शन थोड़ी सी ज़्यादा होगी ग्लास फ्रिक्शन, ग्लास वाले स्ट्रिप के मुकाबले, तो वहाँ पे बॉल थोड़ी दूर जाएगी। लेकिन जो सैंड पेपर होगी वहाँ उसकी फ्रिक्शन उससे भी ज़्यादा होगी, तो बॉल सिर्फ थोड़ी सी दूर जाएगी। और जो सैंड वाली होगी उसकी फ्रिक्शन बिल्कुल कम हो-, बिल्कुल ज़्यादा होगी, सबसे ज़्यादा होगी, तो हम उस पर जो बॉल है वो नहीं आगे बिल्कुल भी नहीं जा पाएगी। तो वैसे ही आपको हमें देखना है the ball cover the maximum distance on dash strip. तो किसके ऊपर उसने सबसे ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया, वो आएगा ग्लास स्ट्रिप। ग्लास पे उसने सबसे ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया। The ball cover the minimum distance on sand strip, और सबसे कम डिस्टेंस किस पे कवर किया बॉल ने, सैंड स्ट्रिप पर। Therefore dash strip offer the maximum friction. तो इसमें सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन किसकी है, सैंड की, और सबसे कम वाली फ्रिक्शन किसकी है, ग्लास की। आगे हम पढ़ेंगे work. Work is said to be done if an applied force moving an object from its original place to another place. For example, if you kick a rock and it does not move, then through you have applied force, no work is done. Kicking a football, moving a cart, picking up books from the table and keeping it on the shelf, hitting a ball with a bat, etc. are some example of work.
जब हम अपनी ताकत लगा के कोई काम करते हैं, किसी के चीज़, किसी भी ऑब्जेक्ट को मूवमेंट होती है, उसकी ओरिजिनल प्लेस से उठा के हम उसे कहीं और शिफ्ट कर देते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? वर्क। उस जो भी हम उस जगह काम करते हैं उसको हम बोलते हैं वर्क। अगर हम किसी सैंड के रॉक को, रॉक्स को अगर हम धक्का देते हैं, उस पर अपना पैर मारते हैं, तो वो बिल्कुल भी नहीं हिलती है। तो मतलब वहाँ पे कोई हमने जो force की उसका कोई मूवमेंट नहीं हुई, को हमारी ताकत लगाने का कोई फ़ायदा नहीं होता, तो हमें वहाँ पे बोलते हैं वर्क not done, हमारा काम वहाँ पे नहीं हुआ। लेकिन जब हम अपनी force लगा के कोई काम करते हैं, जैसे कि हम फुटबॉल को किक करते हैं तो वो बहुत दूर चला जाता है, या फिर कोई भी जैसे मूविंग ए कॉट कुछ भी चलता है, या फिर हम किसी किसी जगह से कोई सामान उठा के दूसरी जगह पे रखते हैं, तो उस जगह वहाँ पे हम बोलते हैं वर्क is done, काम हमारा हो गया है force लगाने की वजह से। किसी भी चीज़ में मूवमेंट होती है जो उसे हम बोलते हैं वर्क। आगे है energy and its type. Energy होता है हमारे काम करने की क्षमता। Energy is needed to do a piece of work. और काम करने के लिए energy की बहुत ज़रूरत पड़ती है। We are often asked to eat proper food so that we may gain energy to do piece of work. तो हमें energy कहाँ से मिलती है? हमारे खाने से। हमें बिल्कुल अच्छे से खाना खाना चाहिए ताकि हमारे काम करने के लिए हमें energy मिल जाए। आगे है there are different forms of energy. और आगे हमें energy की फॉर्म्स पढ़नी है। Light energy, सबसे पहले क्या है? Light energy. Light is a form of energy which help us to see thing around us. The source of light in our surrounding are the sun, bulb, candle, firefly and tube lights. तो ये लाइट क्या करती है? हमें देखने में मदद करती है। जो भी हमारे इर्द गिर्द जो भी चीज़ें होती हैं उन्हें देखने में कौन मदद करता है? हमारी लाइट। और लाइट के सोर्सेस क्या होते हैं? जैसे कि सन, सूरज मेन सोर्स होता है लाइट का, बल्ब, कैंडल्स, फायरफ्लाइज और ट्यूबलाइट्स। आगे है mechanical energy. The energy possessed by an object due to its motion. जब हम कोई भी energy काम करते हैं, जो किसी भी बॉडी मोशन में आ जाती है हमारे काम करने से, उसके बोलते हैं हम काइनेटिक energy. और हम जब किसी चीज़ की पोजीशन पे काम करते हैं जिससे उसकी पोजीशन चेंज हो जाती है, उससे हम बोलते हैं पोटेंशियल energy. इस कारण mechanical energy, ये किसके पार्ट होते हैं? Mechanical energy के। A moving car, a hanging chandelier and a rolling football possess mechanical energy.
जैसे कि चलती हुई गाड़ियाँ या फिर जो झूमर लगे होते हैं हमारे घरों में, फुटबॉल चलता हुआ फुटबॉल होता है, उसको हम वो क्या करता है, कौन सी energy कैरी करता है, mechanical energy. आगे है sound energy. Sound energy enable us to hear. Sound energy हमें सुनने में मदद करती है। The source of sound are audio player, instrument, television and speakers. तो इसके कौन-कौन से सोर्सेस हैं? ऑडियो प्लेयर हैं, इंस्ट्रूमेंट्स हैं, टेलीविज़न एंड स्पीकर। कोई भी ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स जहाँ से हमें आवाज़ आती है उसे हम बोलते हैं सोर्सेस ऑफ साउंड। आगे है electrical energy. It is another form of energy which we use to run electrical appliances like washing machine, TV, computer, vacuum cleaner, air conditioner, tube light, fan, etcetera. We get the energy from electricity. ये energy हमें बिजली से मिलती है। इस energy से हम क्या करते हैं, अपने इलेक्ट्रिकल बिजली पर चलने वाले उपकरणों को हम चलाते हैं, जैसे कि हमारा TV, washing machine, vacuum cleaner, air conditioner किसकी वजह से चलते हैं, लाइट की वजह से। आगे है solar energy. The sun is the ultimate source of energy on the earth. जो सूरज है वो सब-, सबसे बड़ा सोर्स है हमारे हम तक energy पहुंचाने का। This energy is utilized by plant while preparing their food. जो प्लांट्स होते हैं वो solar energy को कंज्यूम करते हैं अपना खाना बनाने के लिए। We convert solar energy into electrical energy using solar cell. हम solar energy को electrical energy में कन्वर्ट कर सकते हैं किसके जरिए? solar cell के जरिए। आगे है heat energy. Heat is the needed to get warmth to cook food and to run a vehicle. Heat energy is obtained from the sun and also by burning fuels such as LPG, wood, coal, petrol and kerosene. This energy is useful in cooking, running steam engine and generating electricity. Heat energy किसके लिए काम आती है? हमें गर्मी जब चाहिए होती है तो हम heat energy का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि खाना बनाने के लिए, गाड़ियाँ चलाने के लिए, ऐसे जो भी काम जो हम सिर्फ हीट से कर सकते हैं, गर्म चीज़ों से कर सकते हैं, उसके लिए हमें चाहिए होती है heat energy. जैसे कि हम heat energy कहाँ से लेते हैं? सूरज से लेते हैं, बर्निंग या फिर उसके लिए हम फ्यूल को जलाते हैं, जैसे कि एलपीजी को जलाते हैं हम खाना बनाने के लिए, जो हमारे घरों में इस्तेमाल की जाती है गैस। वुड को लकड़ी जलाते हैं या फिर कोल जलाते हैं, पेट्रोल केरोसिन जलाते हैं हम energy आग जलाने के लिए। तो ये energy किसके लिए ज़रूरी होती है? हमारे खाना बनाने के लिए या फिर हमारी गाड़ियाँ चलाने के लिए या फिर बिजली पैदा करने के लिए। जैसे कि नीचे विंड मिल से क्या होता, विंड energy से क्या होता है, solar energy और heat energy. ये सारी कौन सी energy की फॉर्म्स हैं। Factoid. The law of conservation of energy state that energy can neither be created not destroyed, it only change its form. जो कंजर्वेशन लॉ के मुताबिक जो energy होती है वो ना ही ख़त्म, ना ही शुरू की जाती है ना ही ख़त्म की जा सकती है। ये सिर्फ अपनी चे-, अपनी जो फॉर्म होती है उनको चेंज कर लेती है। Write one word for each of the following. हमें आगे जो नीचे सेंटेंसेस दिए गए हैं उनको एक वर्ड में लिखना है। The energy possessed by running steam engine. जब रनिंग स्टीम इंजन के लिए हमें कौन सी energy चाहिए होती है? Heat energy. The force used while playing cricket, तो हमें तब कौन सी energy जरूरत चाहिए होती है? फ्रिक्शन। कौन सी force लगती है? Frictional force. The energy possessed by a guitar, sound energy. The energy possessed by body due to its motion, यहाँ पे आएगा काइनेटिक energy. आगे है सिंपल मशीन्स। हम आगे सिंपल मशीन के बारे में पढ़ेंगे। We use various tools such as scissors, tongs, spade to make our work easier, easier. These tools are called machines. A simple machine is a tool that make our work easier and faster by overcoming a large force load and by applying lesser force effort. And simple machine are six types, namely lever, wheel and axle, pulley, inclined screw and wedge. ये सारी क्यों, क्या होती हैं? ये मशीन्स होती हैं जो हम छोटा-छोटा काम जिससे हमारा बड़ा आसानी से हो जाता है। जैसे जी हम किसी भी चीज़ पे जो force लगाते हैं उसको बोलते हैं हम लोड, और जब हम कम force लगाते हैं तो उसे बोलते हैं हम एफर्ट्स। और मशीन्स के छः टाइप्स होते हैं, lever, wheel and axle, pulley, incline plane, screw and wedge. ठीक है, तो पहले हम लेबर के बारे में पढ़ेंगे। A lever is a rigid rod that help us to lift and move something with less effort. There are three parts of a lever. जो लेबर होता है वो रिजिड रॉड की तरह है, जैसे ऊपर डायग्राम में दिखाया गया है। इसके तीन मेन पार्ट होते हैं। फैलक्रम, ये क्या होता है, जो टर्निंग पॉइंट होता है और जहाँ से दो किसी भी एक चीज़ को टर्न किया जाता है दूसरी तरफ। और लोड होता है जहाँ पे हम ज़्यादा force लगाते हैं मूव करने के लिए, और एफर्ट होता है जब हम किसी भी का चीज़ पे कम force लगाते हैं अपना काम करने के लिए। Based on the position, the load, fulcrum, effort, lever are classified into three types. तो हमें इनकी पोजीशन के हिसाब से जो तीन क्लास, इसकी तीन क्लासिफाइड है। जैसे है first class lever. First class lever हो गया The lever in which the fulcrum is located between the load and the effort is called the first class lever. For example, plier and the pair of scissors. जब फैलक्रम होता है वो एफर्ट और लोड के सेंटर में होता है और तो उसको हम बोलते हैं फर्स्ट क्लास लेबर। जैसे कि हमारा प्लायर्स होते हैं या फिर सीजर। जैसे हमें जो सीजर्स दिए गए हैं उसमें क्या है, जो सेंटर वाला है जहाँ पे दो चीज़ें जुड़ी हुई हैं, दो हिस्से, वो क्या है टर्निंग पॉइंट, जहाँ पे जो उनकी पोजीशन है नीचे वाला ऊपर चला गया है, ऊपर वाला नीचे आ गया है, तो इसको बोलते हैं हम टर्निंग पॉइंट। तो ये क्या हो गया हमारा फेलक्रम सेंटर, जो जिस पे हम force लगाएंगे नीचे से वो हो गया हमारा लोड, और जब हम ऊपर से कम force लगाएंगे जहाँ पे वो हो गया एफर्ट। तो ये होगी हमारी फर्स्ट क्लास लेवर। आगे है second class lever. The lever in which the load is located between the fulcrum and the effort is called the second class lever. For example, a wheelbarrow, a nutcracker and a bottle opener. ये सेकंड क्लास लेवर होगी जहाँ पे जो लोड होगा वो फेलक्रम और एफर्ट के सेंटर में होगा, जैसे कि नट क्रैकर, जहाँ पे टर्निंग पॉइंट क्या है एफ, जहाँ से जे जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ वो हो गया फेलक्रम। जहाँ पे ज़्यादा energy लगेगी वो हो गया लोड, और जहाँ पे हम कम energy का इस्ते-, अपनी energy का इस्तेमाल करेंगे वहाँ पे आ गया एफर्ट। आगे है third class lever. The lever in which the effort is located between the load and fulcrum is called third class lever. For example, a stapler, a pair of ice tong and a fishing rod. जहाँ पे एफर्ट फेलक्रम और लोड के सेंटर में होगा वो होगा थर्ड क्लास लेवर। जैसे कि स्टेपलर के बीच में जहाँ पे जो टर्निंग पॉइंट है जिसका लास्ट में वो क्या है फेलक्रम, जहाँ पे ज़्यादा लोड होगा, जहाँ पे काम होगा वहाँ पे है लोड, और जहाँ पे हम अपनी energy लगाएंगे, force लगाएंगे वो हो गया एफर्ट। तो एफर्ट यहाँ पे सेंटर में आ रहा है, तो ये है थर्ड क्लास लेवर। आगे हम पढ़ेंगे wheel and axle. The wheel and axle has two basic part, wheel and axle. The axle is a small rod into which goes a wheel. There may be two wheels attached to the axle. There are two basic way a wheel and axle can work together to help move things. जैसे कि आपने देखा होगा कि जो गाड़ियाँ होती हैं उनके जो दो दो टायर होते हैं वो आपस में कनेक्टेड होते हैं, वो एक साथ चलते हैं क्योंकि उनमें एक रॉड लगा होता है। उस रॉड को हम बोलते हैं एक्सल, और व्हील होते हैं वो जो टायर।
और ये दोनों मिलके एक साथ काम करते हैं और किसी भी चीज़ को, ऑब्जेक्ट को मूव करने में हेल्प करते हैं। आगे आएगा the force is applied to the wheel, for example screwdriver or a door knob etcetera. जब हम किसी व्हील पे लगाते हैं, जी कोई भी व्हील हो सकता है, जैसे हमारे जो जिस पे अटैच होता है हमारा दरवाज़ा, उसको भी हम व्हील और एक्सल बोलते हैं। जो साइड में उसके जो लगे होते हैं उसको हम व्हील एंड एक्सल बोलते हैं। आगे आएगा the force is applied to the axle, example are Ferris wheel, ceiling fan, bicycle. इस ये भी क्या होते हैं, व्हील और एक्सल की वजह से चलते हैं। आगे है pulley. A pulley is a grouped wheel that with a rope running through it. The wheel rotate around a stationary axle. At one end of the rope, the load is attached while one other end the effort is applied. A pulley can be two types, fixed pulley and movable pulley. Pulley होता है किसी चीज़ को खींचना, किसी हैवी ऑब्जेक्ट को जब हम खींचते हैं तो जब हम उस उसमें हम एक्सल, व्हील और रस्सी का इस्तेमाल करते हैं। और पुले दो टाइप्स के होते हैं, fixed pulley and movable pulley. Fixed pulley कौन से होते हैं? When the axle is fixed to some kind of support like a hook or a ball, the pulley is known as fixed pulley. जो पुले होता है जो फिक्स कर दिया जाता है एक जगह पे, उसे हम फिक्सड पुले होते हैं बोलते हैं। A fixed pulley is used for lifting bucket of water from the well. जैसे कि उसको एक जगह पे फिक्स किया जाता है किसी भी ऑब्जेक्ट पे और हम उससे काम करते हैं, उसे हम बोलते हैं फिक्सड पुले। जैसे कि हम बकेट के साथ रस्सी बांध देते हैं और उसको कुएं में पानी निकालने के लिए इस्तेमाल कर देते हैं, तो उसको हम बोलते हैं fixed pulley. Movable pulley. In a movable pulley the axle is not fixed to any kind of support. जो एक्सल होता है उसको हम किसी भी तरह के सपोर्ट से फिक्स नहीं करते हैं। For example a crane use both of fixed and movable pulley to lift heavy loads. जैसे कि जो क्रेन्स होते हैं वो फिक्सड और मूवेबल पुले दोनों का इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा वजन उठाने के लिए। आगे है incline plane. Incline plane is a simple machine with a flat surface with one end is higher and the other than the other. Heavy object can move more easily from a lower pulley to higher level with it. Incline plane होता है जिसका एक एंड ऊपर होता है और एक एंड नीचे होता है। इसके ऊपर हम कोई सी भी हैवी ऑब्जेक्ट को बड़ी आसानी से ऊपर की तरफ चढ़ा सकते हैं। जैसे हमें यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है कि जो पुले की शेप में इंक्लाइन प्लेन हमें दिखाया गया है छोटा सा एक्सपेरिमेंट करके कि छोटा कैसे गाड़ियाँ ऊपर की तरफ जा रही हैं। आगे है screw. A screw is a curved slope which is wrapped around a cylinder.
Example of screw are the screw cap of a bottle and the screw jack. Screw होता है कोई भी नट जो सिलेंड्रिकल टाइप नट्स होते हैं उसके ऊपर जो स्क्रू बना होता है उसे हम बोलते हैं स्क्रू जैक। आगे आएगा wedge. A wedge is made up of incline plane. This plane meet in a form a sheer sharp edge. A wedge is used for splitting things apart. A knife is an example of wedge. Wedge जो होता है उसकी दो प्लेन होते हैं जिसमें जैसे कि एक धार वाला और एक मोटी साइड होती है, उसको हम जो उसका एंड होता है, एक एज होता है, वो बहुत ही शार्प होता है और जैसे कि न, और उसको हम किसी भी चीज़ को काटने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हमारा नाइफ, चाकू जो होता है हमारा, वो वेज की एग्जाम्पल होता है। आगे है, आगे हम एक्सरसाइज करेंगे। Tick the correct option. A ball moving on the ground come the rest it's on after some time due to frictional force और gravitational force, mechanical force. कोई भी बॉल मूव करती हुई बॉल अपने आप कुछ टाइम के बाद रुक जाती है। किसकी वजह से रुकती है? फ्रिक्शन force की वजह से, gravitational force की वजह से या फिर mechanical force की वजह से। यहाँ पे आएगा frictional force. A rubber band possess magnetic force, muscular force, elastic force. Rubber band में कौन सी force होती है? मस्कुलर, मैग्नेटिक या फिर इलास्टिक। यहाँ पे आएगा elastic. The energy possessed by a body due to its position or motion is known as electrical energy, mechanical energy और magnetic energy. यहाँ पे आएगा magnetic, mechanical energy. The form of energy which is used for lifting heavy iron object using a strong magnet is called wind energy, kinetic energy, magnetic energy. यहाँ पे आएगा magnetic energy. The force is responsible for keeping us bound to the earth. Friction force, gravitational force, muscular force. यहाँ पे आएगा gravitational force. Which of these is simple machine help to move heavier object to a height? Pulley, lever, incline plane. यहाँ पे आएगा incline plane. Tongs are an example of first class lever, second class lever और third class lever. यहाँ पे आएगा थर्ड क्लास लेवर। टोंग जो होता है वो थर्ड क्लास लेवर होता है। मैच करेंगे। पोटेंशियल energy, पोटेंशियल energy कौन सी होती है? स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग। विंड energy हो गया विंड मिल। electrical energy हो गया वॉशिंग मशीन। sound energy आएगा गिटार। light energy आएगा टॉर्च। आगे है fill up. Force can change dash and dash of a body, shape and direction of a body.
Dash are the device that makes our work easy. हमारा काम किस डिवाइस से आसान हो जाता है? मशीन की वजह से। Dash is define as the ability of an object to do work. यहाँ पे आएगा energy. We receive energy from the sun in the form of light and heat. हम यहाँ पे सोलर और लाइट भी लिख सकते हैं या फिर लाइट और हीट भी लिख सकते हैं। Crane use mix fixed and movable pulley. तो आगे आपको डी और ई पार्ट के आंसर्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आई होप आज का टॉपिक आपको बड़ा अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर, लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.